बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। DAWN CHILDREN ACADEMY students, today I will teach you mathematics of class 2 of class 2. Subtraction, subtract करना, sign of subtraction is this, this. Subtract 257 from 642. हमें माइनस करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। सब्ट्रैक्शन का निशान ये है। 642 में से माइनस करना है 257। स्टूडेंट्स देखिए, यहाँ पर 2 में से हमें 7 माइनस करना है। आपके पास 2 रुपये हों और मैं आपसे कहूँ 7 रुपये मुझे दे दो, फिर क्या करोगे? तो अब हम नहीं कर सकते, तो हमें क्या करा, हमने क्या किया, अपने बराबर में हमारे 4 है, उससे 1 लिया। अब ये बन गया 12, ये 12 बन गया, 1 2 12। 12 माइनस 7 हमें, मैं आपको दिखाती हूँ रफ में हमने क्या किया, 12 लाइंस ड्रॉ करी और 7 उसमें से काट दी, माइनस करना था काट दी। ये टोटल देखें आप गिन लें, 12 लाइंस हैं, 12 लाइंस ड्रॉ करी, 7 हमने काट दी, बाकी हमारी 5 लाइनें ये बच गई हैं। आप इसको काउंट कर लीजिए, 5 लाइंस इज़ लेफ्ट, 5 हमने यहाँ लिख दिया। अब ये खुद ये 4 इसको एक दे चुका है, ये खुद क्या बन गया, एक कम करो 4 में से 3 बन चुका है। अब ये 3 में से भी 5, आपके पास 3 रुपीज़ हैं, मैं आपसे 5 रुपीज़ मांगूँ, आप कैसे देंगे? लिहाजा आपने क्या करा कि बराबर वाले से 1 लिया, 3 पहले से मौजूद था, 1 3 13 बन गया। अब ये 13 में से 5 हमें माइनस करना है। तो ये देखिए बच्चों, यहाँ पे रफ वर्क में आपने 13 लाइंस ड्रॉ करी, 13 लाइंस ड्रॉ करने के बाद आपने उसमें से 5 लाइंस काट दी, 5 माइनस कर दिया, कितनी लेफ्ट हुई, कितनी बच गई, 8 लाइंस। ये आप गिन लीजिए, 8 लाइंस हैं और वो 8 आपने यहाँ लिख दिया। ये 6 इसे बराबर में अपने पड़ोस में दे चुका था, एक 1 अपने, अब ये खुद क्या बन चुका है, 5। 5 में से अब हमें 2 माइनस करना है। आप बताएं, आपके पास 5 टॉयज़ हों, 5 खिलौने हों, 2 आपसे मैं मांग लूँ, आपके पास कितने रह जाएंगे बताइए? 2 अगर आप मुझे दे देंगे फिर आपके पास कितने बचेंगे, 3 ही बचेंगे ना। 3 are left, 3 is left, the number 3 is written here. Now question number 2, addition, add करना, प्लस करना। Sign of addition is this, ये निशान है प्लस का। हमें 3 नंबर्स प्लस करना है। पहला हमारा नंबर है 478, 653, 287। आप, आपको मैंने उंगली पे जमा करने का भी तरीका सिखाया हुआ है। पहले आप 8 और 3 प्लस कीजिए, 8 और 3 प्लस करें, आपके पास आ जाएगा 11।
या आप ऐसे ही जैसे अभी मैंने लाइन बना के सिखाया है, रफ में एट लाइंस ड्रॉ कीजिए, थ्री लाइंस ड्रॉ कीजिए, तीसरी लाइन में सेवन लाइन ड्रॉ कीजिए, सबको मिलाकर काउंट कर लीजिए, आपकी टोटल एटीन लाइंस बन जाएंगी। या आप अगर अपनी उंगली पर मैंने निशानों से जो सिखाया था आपको पिछली क्लास में, वैसे काउंट कीजिए, एटीन आएगा, एटीन का एट यहाँ लिख दीजिए, वन कैरी चला जाएगा। अब हमें चार नंबर प्लस करना है, one, seven, five and eight. One, पहले एक वन लाइन आप ड्रॉ कीजिए, फिर उसके बाद सेवन लाइन ड्रॉ ड्रॉ कीजिए, फिर फाइव लाइन ड्रॉ कीजिए, उसके बाद एट लाइन ड्रॉ कीजिए। ड्रॉ करने के बाद सबको काउंट कीजिए, seven, one and seven, eight, eight and five, thirteen, thirteen and eight, twenty one, twenty one का वन ये हमने लिख दिया, two carry, two plus four plus six plus two, two में फोर जमा कीजिए, four plus two is equal to six, six plus six is equal to twelve and twelve plus two is fourteen, fourteen यहाँ लिख दीजिए, fourteen one thousand four hundred and eighteen is your answer. Now question number three, divide. हमें नंबर फिफ्टी फोर को डिवाइड देना है सिक्स से। हमने सिक्स का टेबल पढ़ना है जहाँ तक के फिफ्टी फोर ना आ जाए। सिक्स का पूरा टेबल पढ़िए, याद है नहीं याद पहले याद कीजिए, पहले सिक्स का टेबल याद कीजिए, अगर याद नहीं है तब। वैसे आपकी टीचर ने आपको क्लास में याद किया कराया है। सिक्स नाइन ज़ा फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर में से फिफ्टी फोर को माइनस कीजिए, कुछ भी रिमाइंडर नहीं बचा, नाइन आपका जवाब है, नाइन इज़ योर आंसर. अब हमें नंबर हमें दिया गया है टू हंड्रेड एट और इसे हमें डिवाइड देना है नंबर फोर से। फोर का टेबल पढ़िए, अब टू तो छोटा है फोर से, लिहाजा हमें शुरू में दो नंबर एक साथ लेना पड़ेंगे, तो हमारा बन गया ट्वेंटी। दो नंबर एक साथ लें तो इसको हम क्या पढ़ेंगे, ट्वेंटी। फोर फाइव ज़ा, फोर फाइव ज़ा, आंसर में लिखते हैं ये फाइव, फोर फाइव ज़ा, फोर का टेबल पढ़ते हैं, इधर वाला टेबल पढ़ते हैं, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी कुछ भी नहीं बचेगा। अब हमने ये वाला एट ये उतारा, फोर टू ज़ा एट, ये एट लिखा, रिमाइंडर कुछ भी नहीं बचा, फिफ्टी टू इज़ our answer. ये फिफ्टी टू हमारा क्या है, जवाब है। ये होमवर्क में सवालात आपको सब्ट्रैक्शन के, एडिशन के और डिवीज़न के दिए हैं, आपको बार बार तमाम सवालात ख़ुद करना है। अपनी ट्यूशन की मिस से या अपने अम्मी से या अब्बू से कोई बच्चा कोई काम नहीं कराएगा। आप इस पे समझिए, यूट्यूब का चैनल खोलिए, ये अपना सब समझिए और ख़ुद से आपको काम करना है। और स्कूल में ला के पिछला काम चेक कराइए और नया काम लेकर जाइए। और आगे देखिए, आपकी मिस ने आपको ये क्वेश्चन भी दिया है, question number four, write down the numbers in words from eleven to twenty. ये नंबर आपको नंबर्स में दिए गए हैं होमवर्क और आपको वर्ड्स में लिखकर लेकर आना है। Eleven is equal to E L E V E N eleven, twelve T W E L V E twelve, thirteen T H I R T double E N thirteen, fourteen F O U R T double E N fourteen, fifteen F I F T double E N fifteen, sixteen S I X T double E N sixteen, seventeen S E V E N T double E N seventeen, eighteen E I G H T double E N eighteen, nineteen N I N E T double E N nineteen and twenty T W E N T Y twenty. ये बच्चों वर्ड्स में आपको घर से होमवर्क में करके लेकर आना है। अपना होमवर्क साफ़ सुथरा कीजिए, सुबह जल्दी सोकर उठा करिए, थोड़ा सा खेला कीजिए, वर्जिश किया कीजिए, एक्सरसाइज किया कीजिए, ज़रूरी है सेहत के लिए। सोने में ज़्यादा वक्त सर्फ नहीं करें, सेहत के लिए ज़्यादा सोना भी अच्छा नहीं है। रात को जल्दी सोना चाहिए, सुबह जल्दी उठना चाहिए। अम्मी अब्बू का घर में कहना मानते रहिएगा, ये नहीं कि ज़िद करें। और अपना होमवर्क सफाई से रोज़ करा कर, किया कीजिए। और मिस ने आपको उर्दू, इस्लामियात, साइंस, इंग्लिश, मैथ सब समझाया भी था, अभी भी मैंने आपको मैथ समझाया है। वो सब जो आपको पढ़ा दिया गया है वो सब दोहराते रहिए। अगर आपने दोहराया नहीं तो आप इतना दिन गुजर रहे हैं, आप भूल जाएंगे। सब दोहराते रहिए, रोज़ाना उस सबको दोहराइए, वरना अगर दोहराएंगे नहीं तो आप भूल जाएंगे। इम्तहान में कैसे आप जवाब लिख सकेंगे, क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे अगर आपने दोहराया नहीं और याद नहीं किया और आपने मैथ्स की प्रैक्टिस नहीं की। स्टूडेंट, बहुत से बच्चों की अभी तक स्कूल की फ़ीस जमा नहीं हुई है। स्कूल ऑफिस में आकर अम्मी फ़ीस जमा कराइए, कराएं, अम्मी से कहिए।